नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Debashish Chanda है और आज मेरे साथ है डॉक्टर Nitesh, जो कि एक सीनियर physiotherapist है। मैं डॉक्टर देबाशीष, मेरा जो मेन काम है वो joint replacement and joint preservation surgeries में है। जॉइंट replacement से रिलेटेड ये वीडियो, Knee Replacement से रिलेटेड सवालों के लिए ये वीडियो हम बना रहे हैं। आ, मेरा एक्सपीरियंस लास्ट करीब करीब 20 साल का नी से रिलेटेड है, Knee Replacement से रिलेटेड है। सो, बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारे जवाब हैं बनते हैं, मुझे लगता है उनके बारे में डिस्कस करना ज़रूरी है। डॉक्टर Nitesh ने लास्ट 10 साल में मुझे लगता है बहुत सारे केसेस मेरे साथ एसेस कराए हैं, जिनमें कि फिजियोथेरेपी का बहुत बड़ा एक बर्डन उन्होंने लिया है, जिसके कारण हमारे रिजल्ट्स बहुत अच्छे रहे हैं। नॉट ओनली 10 साल में उन्होंने बहुत सारे पेशेंट्स की फिजियोथेरेपी करी, साथ में जब उन्होंने अपनी आंटी की सर्जरी कराई मेरे से Knee Replacement से रिलेटेड बहुत सारे सवाल इनके दिमाग में आए, जो कि बहुत ही आ, मुझे लगता है कि आई ओपनर थे हम लोगों के लिए, दोनों लोगों के लिए, कि बहुत सारे सवाल पेशेंट एज ए पेशेंट या फैमिली मेंबर्स के पास होते हैं जो कि वो हमसे पूछ नहीं पाते हैं। सो, उनसे रिलेटेड ये वीडियो आज हम बना रहे हैं। वही वीडियो जब पर्सनली बहुत सारे सवाल जब डॉक्टर Nitesh को उनकी आंटी ने या उनके रिलेटिव्स ने पूछे, तब उन्हें रियलाइज हुआ कि ये सवाल तो यूजुअली पेशेंट बहुत समय पूछते ही नहीं है, क्योंकि वो फैमिली मेंबर थे तो वो बहुत सारे सवाल पूछ पाए। तो I think let's start with the session with Dr Nitesh introduction.
नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर Nitesh हूँ। मैंने 10 साल से डॉक्टर Debashish सर के साथ काम किया है एज अ फिजियो। बहुत केसेस देखे हैं 10 साल में। सो हम उसी केसेस के बारे में डिस्कस करेंगे। सर
हाँ, so we can start with जो भी तुम्हारे सवाल है वो तुम पूछ सकते हो।
सर पेशेंट फर्स्टली पूछता है कि नी पेन, मुझे नी पेन है, तो uh, कब बेस्ट वे है हमें डायग्नोज करने का कि पेशेंट को टीकेआर की नीड है या नहीं है?
पेन के कारण रेगुलर पेन किलर्स ले रहे हैं, कोई भी पेन किलर ले रहे हो, किडनी, लिवर, हार्ट सब पे वो असर करता है। तो ये दो मेजर इंडिकेशन है मेरे लिए जिनमें मुझे लगता है कि हाँ सर्जरी की ज़रूरत है।
और सर पेशेंट कहता है कि मुझे बैंडिंग में प्रॉब्लम आ रही है बट जब मैं चलता हूँ तो पेन नहीं है।
हाँ सो ये एक और वो है कि चलने से बहुत सारे पेशेंट्स को पेन नहीं होता है।
पेन नहीं होता।
सो पेशेंट का पेन डिफरेंट तरीके का होता है। जैसे फ़र्स्ट जो कंप्लेन करते हैं पेशेंट वो होता है कि स्टार्टिंग पेन मतलब बहुत देर बैठ के जो फ़र्स्ट स्टेप में लेता हूँ चलने में, उसमें इनर्शिया के बाद जो पेन शुरू होता है उसमें मुझे दिक्कत आती है। मतलब मैं चेयर पे भी बैठा हूँ, खड़े होने में मुझे दिक्कत है। मैं लेट के उठने में जाता हूँ तो मेरे घुटनों में दर्द होता है। दूसरा पेशेंट्स एक और कंप्लेन करते हैं कि मैं जैसे सीढ़ी चढ़ना उतरना नहीं कर पाता हूँ, बाकी सारी एक्टिविटीज कर पाता हूँ। तो मुझे लगता है कि चलना बहुत लोगों के लिए, मतलब मैंने ये देखा है कि actually it is a boon. लोग चलना फिरना बंद कर देते इसलिए आर्थराइटिस बढ़ता रहता है, तो चलना फिरना ना बंद करें। तो चलना मैं एडवाइस ही करता हूँ हर एक पेशेंट को कि जब तक आप उसके साथ चल सकते हो तो चलना चाहिए आपको।
तो पेशेंट को कब अवॉइड करना चाहिए क्रॉस लेग से और स्टेयर से कब बोलना चाहिए करने में?
देखो, अगर नी आर्थराइटिस शुरू हो गया और आपकी एज फिफ्टीज के ऊपर हो गई है, पचास के ऊपर या फोर्टी फाइव के ऊपर हो गई है और आपके घुटनों में दर्द है, चिकनाई खराब हो रही है, डॉक्टर से आपने दिखाया और वो कह रहे हैं कि अंदर क्रैकलिंग साउंड्स ज़्यादा है, उनके अंदर लुब्रिकेशन कम हो गया है, तो मुझे लगता है एक्सट्रीम एक्टिविटीज़ को, मतलब कि जैसे स्क्वाटिंग, इंडियन टॉयलेट में बैठना, क्रॉस लेग पालती मार के बैठना, लो चेयर घुटनों से नीचे जगह से उठने में ज़्यादा ज़ोर लगता है, इन सब एक्टिविटीज़ को अवॉइड करें।
स्क्वाट
बट दोज पेशेंट जो लोग रेगुलर एक्सरसाइजेस करते हैं, मतलब कि जैसे क्वाड्रिसेप की स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस विद वेट्स जो लोग कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि वो लोग शायद ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो कर पा सकते हैं।
तो सर you mean exercise से प्रोलॉन्ग कर सकते हैं?
हाँ डेफिनेटली बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये होता है कि एक्सरसाइज जो है, फिजियोथेरेपी वर्ड जो है ना, एक तो मुझे लगता है कि इसको लेके भी बहुत बड़ा एक कंफ्यूजन है। फिजियोथेरेपी बोलते हैं ना, लोगों को लगता है कि कुछ ऐसा बाहर से कर दें जिससे वो ठीक हो जाए। सो, और उसका फायदा मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों ने ये लिया भी हुआ है कि वो अल्ट्रासोनिक आईएफटी टेंस, हाँ मैं समझ सकता हूँ कि उस समय एक इनिशियल एक्यूट इन्फ्लेमेशन में उनका हेल्प होता है स्वेलिंग को कम करने के लिए, but target of physiotherapy is exercises, ठीक है। सो, अगर वो एक्सरसाइजेस करेंगे, मसल स्ट्रांग होगी, तो आप जिस भी स्टेज पे होंगे, अगर अर्ली स्टेज पे या एकदम लेट स्टेज पे है, ठीक है, दोनों में ही फायदा आपको मिलेगा एक्सरसाइजेस का।
नहीं सर बहुत सारे पेशेंट का कंसर्न रहता है कि नहीं हमें तो फिर ऑपरेट कराना ही है तो एक्सरसाइज क्यों करें?
नहीं, ये एक बहुत बड़ा मिथ है, मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग इस चीज़ को प्रमोट करते हैं कि आप सर्जरी करिए और एक्सरसाइज ना करें, ठीक है। ऐसा नहीं होने वाला है, ऐसा कभी नहीं होता है। हाँ, किसी किसी को मसल्स ऑलरेडी स्ट्रांग होती है, वो चलते फिरते रहते हैं एक्टिविटीज़ करते हैं मसल स्ट्रॉन्ग होती है, उनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। बट इन एवरेज अगर मैं आपको ये बोलूँ कि आप एग्ज़ाम देने जाओ, ठीक है, आप एग्ज़ाम में बिना पढ़े चले जाओ, क्या वो एग्ज़ाम आप क्लियर कर सकते हो? नहीं कर सकते हो।
नहीं नहीं कर सकते।
और एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद भी आपको अपने काम में उस काम को रेगुलर प्रैक्टिस करोगे तो वो ज़्यादा बेटर मिलेगा, ठीक है। कोई भी आप एक्टिविटीज करते हो, सोचो आप अपने डे टू डे लाइफ में, जैसे मैं अगर डॉक्टर हूँ तो मैं अगर मेडिकल प्रोफेशन का काम डे टू डे नहीं करता हूँ, अपने आप को रेगुलर एक्टिव नहीं रखता हूँ, तो मेरी एक्टिविटीज खराब हो जाएँगी, ठीक है।
राइट
तुम भी physiotherapist हो, अगर एक्सरसाइजेस ना कराओ, सडनली एक दिन किसी को एक्सरसाइज कराने जाओ तो तुम्हारी क्वालिटी और डेली कराने में डिफरेंस रहता है। तो इसलिए पेशेंट्स को ये समझना जरूरी है कि अगर आप एक्सरसाइज करोगे, मसल स्ट्रेंथ बढ़ी रहेगी, बोन स्ट्रेंथ बढ़ी रहेगी, जिससे आपका इम्प्लांट लॉन्गर लास्टिंग होगा। तो अगर आपको लगता है कि Knee Replacement के बाद बिना एक्सरसाइज के आप चल जाओगे, तो ऐसा नहीं है। एक्सरसाइज किसी भी स्टेज पे, मैं एक एग्जांपल देता हूँ, Nitesh, तुमने वो देखा होगा चेयर के टायर्स जो हार्ड हो जाते हैं, जाम हो जाते हैं।
हाँ जाम हो जाता है।
एक कमजोर आदमी को उस जाम वाले चेयर पे बैठा दो और बोलो कि चेयर को आगे पीछे घुमाना है, क्या वो घुमा पाएगा? नहीं घुमा पाएगा। मगर तुम्हारी तरह एक बॉडी बिल्डर स्ट्रॉन्ग पर्सन आके बैठता है उस चेयर पे, वो घुमा भी लेगा उसको। तो क्या डिफरेंस था उन दोनों लोगों में? उनमें डिफरेंस ये था muscle strength.
मसल स्ट्रेंथ Strength
So understand, अगर आपका जॉइंट पूरा खराब हो गया, स्मूथनेस पूरी चली गई है, बट आप मसल्स को स्ट्रेंथन आउट कर दे रहे हो, तो उसी जॉइंट से आप थोड़ा बहुत काम और चला सकते हो, ठीक है। तो ये चीज लोगों के दिमाग में घुसाना जरूरी है, क्योंकि ये उनको किसी भी स्टेज में हेल्प करेगा। मतलब not only कि Knee Replacement मैं आज कराने गया हूं, मैं अर्ली आर्थराइटिस में हूं, मैं लेट आर्थराइटिस में हूं, मेरी डिफॉर्मिटीज बन गई है, उसमें भी टू ए पॉइंट की Knee Replacement के बाद भी जो एक्सरसाइज पहले करते हैं उनका रिजल्ट जमीन आसमान का डिफरेंस मिलेगा आपको। So those are the things which I feel कि लोगों को समझने की जरूरत है।
तो मेरी एक आंटी ने करवाया था Knee Replacement सो उनका मेन क्वेश्चन था कि मैं हॉस्पिटल में कितना दिन मुझे रहना है और कब तक रिहैब होगा, कब तक मैं चल पाऊँगी।
हम्म।
सो मेनली कोई क्वेश्चन नहीं
सो ये, ये सवाल बहुत लोग पूछते हैं। मुझे लगता है कि लोगों को डरने की जरूरत नहीं है। आज के दिन में प्रिसीजन ऑफ सर्जरीज इतनी अच्छी हो गई है, हम प्रीहैब पे इतना जोर देते हैं। प्रीहैब का मतलब सर्जरी से पहले एक्सरसाइजेस को सिखाने पे हम लोग एज ए टीम, मुझे लगता है कि हम सारे लोग मिलकर इतना फोर्स करते हैं कि लोग ना चाह के भी सीख जाते हैं।
राइट
उसका फायदा होता है कि जिस दिन सर्जरी हुई है शाम को हम उस पेशेंट को स्टैंडिंग करा देते हैं, वॉकिंग करा देते हैं, नेक्स्ट डे रूम के अंदर चल सकते हैं और उसके अगले दिन घर जा सकते हैं। इवन कुछ ऐसे पेशेंट्स भी रहे हैं जिन्होंने आज सुबह सर्जरी के लिए एडमिशन हुआ, कल शाम को लोग घर पहुंच गए। सो Knee Replacement इतनी प्रिसाइज हो रही है विथ नेविगेशन विथ रोबोटिक्स, हम लोग मुझे लगता है कि इवन ऐसा दिन दूर नहीं है कि सुबह सर्जरी करो शाम को घर भेज रहे हो पेशेंट्स को।
तो सर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेशेंट का बहुत मेजर क्वेश्चन होता है कि हम स्टेयर्स कब कर पाएँगे? सेम डे कर सकते हैं आफ्टर Surgery या?
देखो सेम डे तो क्योंकि स्पाइनल एनेस्थीसिया का इफ़ेक्ट रहता है तो मुझे लगता है कि सेम डे कराना थोड़ा डिफ़िकल्ट रहेगा। अगले दिन डेफिनेटली हाँ हम लोग स्टेयर क्लाइंबिंग स्टार्ट कर सकते हैं। अगर पेशेंट मोटिवेटेड है मतलब प्री हैब में उसने मसल स्ट्रेंथ पर बहुत काम किया है पोस्ट ऑप में आप देखोगे कि वो सारी एक्टिविटीज़ कर पा रहे हैं। Within two to three weeks मुझे लगता है कि दो तीन स्टे मतलब फ्लोर आराम से चढ़ना उतरना बहुत लोगों के लिए ईजी हो जाता है। बट हाँ डेफिनेटली कुछ लोग पीछे रहते हैं। आपको मैं बता दूँ कि हाथ की पाँचों उंगलियाँ बराबर नहीं होती है। कुछ लोग बहुत सुपर फास्ट करते हैं, कुछ लोग बिलो एवरेज स्लो भी करते हैं, ठीक है? बट अल्टीमेट गोल जो है ना, मुझे लगता है कि अल्टीमेट गोल है कि महीना, डेढ़ महीना, दो महीने में आप सारी एक्टिविटीज़ इवन पालती मार के नीचे बैठने के भी काम कर सकते हो।
सर और बाकी जस्ट पेशेंट है बहुत टाइम से पेन किलर ले रहा है तो after T K R pain pain already कम हो जाएगा बट कुछ पेशेंट बोलते हैं नहीं हमें पेन हो रहा है तो पेन किलर हम अवॉइड कर सकते हैं या?
हम्म। हम्म। देखो आ, समझने की चीज़ है कि दो तरह का अलग अलग पेन है। एक है Knee Replacement से पहले क्योंकि सरफेस स्मूथ नहीं है उसमें हड्डी ऊपर नीचे खिसक रही है ठीक है? आर्थराइटिस है इन्फ्लेमेशन है उसका पेन है तो उनके कारण पेशेंट पेन किलर ले रहे होते हैं। पोस्ट Surgery क्या होता है कि अंडरस्टैंड Knee Replacement एक ऐसी Surgery जिसमें पेन होगा ही चाहे हम उसे किसी भी तरीके से करें थोड़ा बहुत पेन होता है। कारण ये है कि आपने सरफेस तो बदल दिया है सब कुछ नया कर दिया है मगर फ्रंट ऑफ़ नी पे एक स्कार लगा दिया जिसको मैं डे वन से मोड़ने के लिए दे रहा हूँ। कहीं पे भी अगर घाव हो और आप उस घाव को रोज दबाए या उसको घुमाए तो दर्द करेगा। ठीक है, चाहे वो आपके हाथ में हो या गॉल ब्लैडर की Surgery हो, मगर गॉल ब्लैडर Surgery में या पेट की Surgery में क्या होता है कि वो स्कार पेट पे रहता है मूवमेंट की ज़रूरत नहीं होती। Knee Replacement में कह रहा हूँ कि सेम डे शाम को हम चलाना शुरू कर देंगे, अगले दिन से घुटना मोड़ना शुरू कर देते हैं। तो हाँ डेफिनेटली उसके कारण इन्फ्लेमेशन पेन ये बॉडी का प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है फ्लेयर अप होता है। बट वो कैसे जाता है, सबसे इजी तरीका जो है वो आइस पैक से। ठीक है, लोगों को लगता है पेन किलर खाए बिना ठीक नहीं हो सकता, मुझे लगता है वो पेन सिर्फ़ और सिर्फ़ आइस पैक से चला जाता है। कुछ माइल्डर पेन किलर से भी हमारा डोलो मतलब क्रोसिन की टैबलेट से अल्ट्रासेट से एंटी इंफ्लेमेटरी एनएसआईडीज देने से भी कम हो सकता है। बट मुझे लगता है कि टू सेंस दस से पंद्रह दिन के बाद इनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं रहती।
एंड सर लाइक जैसे मल्टी विटामिन लेते हैं वो ले सकते हैं थ्रू आउट
हाँ मल्टीविटामिन मैं इनफैक्ट मुझे मेरी अगर तुम प्रिस्क्रिप्शंस देखोगे तो मुझे लगता है कि मैं विटामिन डी और कैल्शियम जितने पेशेंट्स हुए Surgery होती है उन लोगों को कम से कम साल भर के लिए देता हूँ। प्लस हम कुछ बोन स्ट्रेंथ की मेडिसिन भी अलग से देते हैं जिससे हड्डियाँ मज़बूत रहे। अभी मैं सोचिए कि मैंने एक इम्प्लांट लगाया, सोचिए एक लकड़ी के दरवाजे पे मैंने एक हैंडल लगाया, बहुत महँगे वाला हैंडल लगाया, मगर मेरी लकड़ी नरम है तो निकल के आ सकती है। उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए मुझे लगता है कि हम बोन स्ट्रेंथ की जो मेडिसिन देते हैं वो साल भर मिनिमम हर पेशेंट को जाती है। किसी का ऑस्टियोपोरोसिस मतलब हड्डियाँ और नरम है तो और ज़्यादा भी देते हैं, बट उससे ज़्यादा ज़रूरी है मल्टीविटामिन से इनसे ज़्यादा ज़रूरी है वॉकिंग।
बोन को स्ट्रांग रखने के लिए एक सिंगल अगर हम आ, मैं एडवाइस दूँ इस वॉकिंग
सर कितना चलना चाहिए आपका ठीक है कितना आपको डिस्टेंस कवर करना चाहिए?
देखो मैं पेशेंट्स को एक गोल दे देता हूँ छठे हफ़्ते में मैं एक गोल दे देता हूँ कि चार से पाँच किलोमीटर रोज का आपको चलना है और वो अगले लाइफ एंडिंग तक चलना है। अगर आप चार से पाँच किलोमीटर रोज का चलोगे तो जाके इम्प्लांट तीस से पैंतीस साल में घिसना शुरू होगा। समझ रहे हो बात?
और in case patient walking avoid करता है then sir
नहीं तो इसके लिए मोटिवेट करना है। अभी गाड़ी का टायर आपने बदलवाया है किस लिए बदलवाया? गाड़ी चलाने के लिए। ठीक है आप अगर कहो कि मैंने टायर बदल लिया मैं चलाना नहीं है।
नहीं पेशेंट ऑलरेडी बहुत आराम वाली लाइफ जीता है तो बोलते हैं मैं क्यों वॉक करूँ?
अच्छा। हाँ।
ठीक है रिप्लेसमेंट हो गया है पेन कम हो गया है।
तो हाँ तो अब अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है उनको समझाना कि मैंने अगर किसी एक लकड़ी पे एक महँगा हैंडल लगाया है और मेरी लकड़ी नरम हो गई तो हैंडल जितना भी महँगा और जितना भी अच्छी कंपनी का वो निकल सकता है। उसको ना निकलवाने के लिए बोन को स्ट्रांग होना पड़ेगा मतलब लकड़ी को स्ट्रांग होना पड़ेगा। लकड़ी स्ट्रांग है, बोन स्ट्रांग कैसे होगी? सबसे इंपॉर्टेंट जो एडवाइस है बोन फॉर्मेशन की या बोन फॉर्मेशन का जो इम्पल्स है वो होता है ग्रेविटी असिस्टेड एक्सरसाइजेस से। ठीक है, ग्रेविटी असिस्टेड एक्सरसाइज सिंपलेस्ट क्या है? ग्रेविटी के साथ कौन सी एक्सरसाइज? वॉकिंग।
वॉकिंग
ठीक है, वॉकिंग इटसेल्फ अगर आप चार पाँच किलोमीटर रोज का करते हैं तो तीस साल आपके इम्प्लांट को टिकने से कोई नहीं रोक सकता है। नंबर टू, अगर आप इसके साथ वेट ट्रेनिंग ऐड कर देते हो तो बहुत अच्छा है। अब आप सोचो Knee replacement कराई क्यों है आपने? कराई है आपने एक्टिव लाइफस्टाइल जीने के लिए। ठीक है, अगर आपको एक्टिविटीज करानी है, क्योंकि पहले ये होता था कि साठ साल का आदमी अब बूढ़ा हो गया, अब मरने का टाइम आ गया, मगर अब तो लोग नब्बे पचानवे सौ आराम से जी रहे हैं विद मेडिकल फैसिलिटीज जो आज आ गई है इंडिया में है, उसमें नब्बे सौ की मुझे लगता है लाइफ वो होनी चाहिए।
इवन हमारे एक पेशेंट ने 84 में भी करवाया।
हाँ, एटी फोर ईयर्स में भी लोगों ने नाइन्टी टू तक एक पेशेंट मैं ऑपरेट करा चुका हूँ जिसमें कि पेशेंट ने रिप्लेसमेंट कराई है।
रिप्लेसमेंट
मुझे लगता नहीं है एज इज ए फैक्टर. तो आप एक्टिविटी कंटिन्यू करने के लिए, लाइफस्टाइल चेंज करने के लिए सर्जरी करा रहे हो। लोग लटक रहे हैं, मतलब जिम में उल्टा घुटना रिप्लेसमेंट के बाद नी के बल पे लटक सकते हैं, शीर्षासन कर सकते हैं, पालती मार सकते हैं, रनिंग, जॉगिंग, हाइकिंग सब कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि आपने घुटना बदलवाया, गाड़ी का टायर चेंज किया, गाड़ी को चलाना जरूरी है।
सो मेनली लोग सोचते हैं हमारी एडीएल एक्टिविटीज इंप्रूव होंगी बट हम और कुछ भी कर सकते हैं।
बहुत सारी चीजें कर सकते हैं। मेरे पास ऐसे पेशेंट्स हैं एग्जाम्पल में जिन लोगों ने अपनी नौकरी से प्री रिटायरमेंट ले लिया क्योंकि उनके घुटनों में दर्द बहुत ज्यादा होता था, वो डेली पेन किलर खाना नहीं चाहते थे, उन्होंने नौकरी तक वीआरएस लेके छोड़ दिया। बट लेटर ऑन उन्हें रियलाइज हुआ आफ्टर सर्जरी कि यार अभी तो लाइफ बाकी है पूरी। ठीक है, तो मुझे लगता है कि आप रिप्लेसमेंट के बारे में सोचें, अपनी एक्टिविटीज को बंद ना करें। काफी सक्सेसफुल और अच्छे से होने वाली चीजें हैं, उनमें हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आना चाहिए।
सो वन मोर क्वेश्चन लोग लोग डरते क्यों Knee replacement कराने से? मेनली हमारे पास पेशेंट आते हैं प्री ऑप में और जब पेशेंट बोलते हैं एक्सरसाइज करना है ठीक है सब कुछ कर लेते हैं बट जब लास्ट मोमेंट पे बोलते हैं आपको ऑपरेट करना चाहिए कंडीशन काफ़ी वर्स्ट है तो फिर भी वो डरते हैं ऐसा क्यों?
हम्म। हम्म। देखो, मुझे लगता है डर जो है ना, कुछ तो पुराने टाइम में हुए खराब सर्जरीज और कुछ खराब एग्जाम्पल्स।
सो, अभी कितना हम एडवांस हो चुके हैं एज कंपेयर पहले?
मैं अगर बोलूँ कि मैं अपनी ही उस पर बताता हूँ कि मैं जब कॉलेज टाइम में हुआ करता था, मैं खुद बोलता था पेशेंट को कि घुटना नब्बे डिग्री से ज़्यादा मुड़ता नहीं है, आपको मोड़ने की कोशिश नहीं करनी है। टू ए पॉइंट आज मैं पेशेंट से कलाबाजी तक खिला रहा हूँ मतलब कि squatting squatting cross leg sitting kneeling Shirshasana तुम कोई एक्सरसाइज बोलो जो कर, नहीं कर रहे हो स्विमिंग सर्फिंग सब कुछ कर रहे हैं नी रिप्लेसमेंट के पेशेंट। सो, पहले के टाइम पे मुझे लगता है कि मेरे सीनियर डॉक्टर्स जो थे या मेरे जो टीचर्स थे वो लोग इतना कॉन्फिडेंट नहीं थे क्योंकि उन्होंने भी इतने अच्छे रिजल्ट देखे नहीं थे। तो पॉइंट कि over the time precision of surgeries जैसे कि पहले हमारा कट होता था बहुत बड़ा, आज वो कट हो गए एकदम छोटे छोटे कट्स हो गए हैं, ठीक है। नी रिप्लेसमेंट के बाद पहले पंद्रह बीस दिन हॉस्पिटल में ही रखते थे, आज दूसरे दिन पे छोड़ देते हैं। नी रिप्लेसमेंट में पहले ब्लड लॉस इतना होता था पेशेंट को छह छह बोतलें खून मैंने देखा है चढ़ाते हुए। आज मुझे पूछोगे लास्ट पाँच साल सात साल में कितने पेशेंट को तुमने अपने ब्लड चलाया तो उन्होंने नील जीरो, ठीक है। टू ए पॉइंट की पेशेंट्स को हम लोग एक्टिव लाइफस्टाइल पे रिटर्न जाने के लिए फोर्स कर रहे हैं। पहले ये था कि आप अगर ऐसी एक्टिविटीज करोगे तो इम्प्लांट जल्दी घिस जाएगा, ठीक है। ये मिथ हटाने के लिए मेरे को बहुत टाइम लगा क्योंकि मुझे दस साल के रिजल्ट पंद्रह साल के रिजल्ट भी दिखाने पड़ेंगे अपने। अब मैं एक एग्जांपल देता हूँ, अगर आपने घर पे कपड़े जो है दो दो सेट खरीदे, एक को आप डेली पहनते हो और एक को आपने सिर्फ संभाल के पैक करके रख दिया, टच भी नहीं करते हो, तो कौन सा जल्दी खराब होगा? जो पड़ा हुआ है वो खराब हुआ, जो आप पहन रहे हो हो सकता है दस साल कंटिन्यू चल जाए। कारण यूज करने से चीजों की स्ट्रेंथ मेंटेन रहती है रादर देन अगर आप उसको पड़े रख दे।
बड़े रखे
तो पहले का कॉन्सेप्ट था कि पड़े रखने से ज्यादा लंबा चलेगा, देखा गया कि ज्यादा लंबा गया वो दस साल में फेल होने लग गया क्योंकि बोन वीक होके सॉफ्ट होके निकल रहे।
हाँ सब पहले बोलते हैं लो सिटिंग नहीं करना है, बेंड नहीं करना है,
हाँ तो मैंने मुझे जब उन्होंने ये बात मैंने अपने मतलब टीचर से ही सीखी है जिनके साथ मैं काम करता था, वहां पे मैंने देखा दस दस पंद्रह पंद्रह साल पे पेशेंट नी रिप्लेसमेंट के बाद वापस आते हैं, दिखाते हैं, एक्सरे एकदम सेम दिख रहा है और वो squatting, cross leg sitting, low chair सब कुछ कर रहे हैं। तो ऐसे करते करते हमने भी अपने पेशेंट में करना शुरू किया, वो भी इम्प्रूव करने लग गए, ठीक है। तो ये जो चीज़ है ये बहुत लोगों ने मुझे लगता है कि देखी नहीं है, तो वो लोग ये सामने ले आते हैं। क्वालिटी सर्जरी सबसे इंपॉर्टेंट है कि सर्जन कितनी अच्छी तरीके से सर्जरी को कर रहा है, इस पर डिपेंड करता है। पहले के टाइम पे होता था कि लोग एक पर्टिकुलर माइंडसेट के साथ ही जाते थे, चलो भाई रिप्लेस कराना है तो यार फलाना के पास ही कराना है। उनके पास सौ केस दिन के होते थे, हो सकता है तो पाँच मिनट भी सही से टाइम तसल्ली से नहीं देते थे। तो आपको तसल्ली से करने वाली सर्जरीज है, इनमें रिजल्ट ओरिएंटेड सर्जरी है, आपको अच्छा रिजल्ट निकलेगा ही निकलेगा। जहां तक रही मिथ्स की बात, मतलब क्या क्या मिथ्स है मैं बताता हूँ कि नी रिप्लेसमेंट का डर सबसे ज्यादा जो मुझे लगता है, मैं दिल्ली एनसीआर में जब से काम कर रहा हूँ तब से मुझे एक एग्जाम्पल हमेशा मिला है कि वाजपेयी जी का घुटना फेल हुआ है।
फेल हो गया, हाँ, वो एग्जांपल मिलता
तो हमारा कैसे सही हो सकता है? तो मुझे लगता है कि हाँ 2002 की बात है और 2002 सेम टीम में मैं काम करके आया ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में उनकी सर्जरी हुई थी तो मैंने उस पर पूरी रिसर्च की, लोगों को पता ही नहीं है उसके बारे में।
तो वो भी दो दो हज़ार दो की बात है।
खराब होने के पचासों कारण होते हैं, लोगों ने उस कारण पे ध्यान ही नहीं दिया। क्यों? मैं वाजपेयी जी के सर्जरी खराब होने के सौ रीजन बना सकता हूँ। नंबर वन, उन्होंने अमेरिका के सर्जन से इंडिया में सर्जरी कराया। अरे अगर कराना ही था तो अमेरिका जाके करा लेते। अपने गढ़ में हर एक बंदा स्ट्रांग होता है, ठीक है। सेकंड चीज, उन्होंने यहाँ पे अपने पेशेंट को दो दिन भी नहीं देखा होगा, ठीक है, बाकी बातें शायद फोन पे ही हुई होंगी। फोन पे देखना पेशेंट को और सामने देखना लाइफ है, जमीन आसमान का डिफरेंस है। तीसरा, फिजियोथेरेपी की एक्सरसाइजेस कराने के लिए जब भी उनके पास जाते थे, अब प्राइम मिनिस्टर को कौन बोले कि एक्सरसाइज करे, वो कहते आज मन नहीं कर रहा है तो वो एक्सरसाइज नहीं करते थे।
मन नहीं कर रहा।
तीसरा, उन्होंने ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में ऑपरेट कराया, जहाँ पीछे इतना सुंदर व्यू है समुद्र का, मुझे लगता है सारा दिन वो समुद्र का व्यू ही देखते थे और कुछ नहीं करते थे, ठीक है। सो आप हॉस्पिटल में व्यू के लिए नहीं गए हो, आप हॉस्पिटल में रहने के लिए गए हो, अपनी एक्सरसाइज फिजियोथेरेपी को कंप्लीट करने के लिए। Fifth point is he was severely diabetic, ठीक है। 400-500 शुगर पे वो गुलाब जामुन खाते थे रोज। अब कौन मना करे प्राइम मिनिस्टर को? इसीलिए उनको जाना चाहिए था अमेरिका में, जहाँ उन्हें कोई प्राइम मिनिस्टर समझता ही नहीं, पेशेंट समझता, और उनको ट्रीटमेंट उस हिसाब से दिया जाता। वीआईपी ट्रीटमेंट हाँ मैं समझता मिलता, मगर उनको फोर्स किया जाता है करने के लिए। नर्सिंग इंचार्ज तक उनको खराब से नहीं बोल पाते, और वाजपेयी जी का स्वभाव इतना अच्छा था, इतने स्माइल से बात करते थे, इतने प्यार से ना कर देते थे लोग, उनको ना नहीं कर पाते थे, ठीक है। सो आई थिंक ये सारी चीजें मिलके कोलैप्स ऑफ ट्रीटमेंट डेफिनेटली हुआ है। एंड मुझे लगता है कि अगर किसी वीआईपी को हमें ट्रीट करना होता है ना, तो मुझे लगता है कि हम उसे वीआईपी ना समझ के अपने घर का फैमिली मेंबर समझे और उन्हें समझा के कन्वर्ट करें अपने हिसाब से काम करने पे, तो वो बहुत ज़रूरी होता है एक सर्जरी को सक्सेसफुल बनाने के लिए। ये आधी चीज़ें लोगों को पता ही नहीं है, ठीक है। क्योंकि मैंने ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में काम किया तो मुझे ये आइडिया है कि वहाँ पे क्या हुआ था उस समय, और मुझे नहीं लगता कि ये वैलिड रीजन है Knee Replacement फेलियर होने का। और यही एग्जाम्पल मैं अपने पेशेंट्स को जो भी मुझे ये सवाल पूछता था, मैंने डिटेल में जवाब देता था। मुझे लगता है कि ये जवाब देना जरूरी है, उन्हें जानना जरूरी है क्यों फेल हुआ। कोई भी सक्सेसफुल चीज अगर फेल हो रही है तो उसे कारण ढूंढना सबसे इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे बहुत सारे रीजंस है। पेशेंट जब आते हैं मुझे कहते हैं कि हमारी कॉलोनी में तो जिस सबका फेल हुआ है, ठीक है, अरे फेल हुआ तो लेके आओ, मैं उसको भी ठीक कर दूंगा, मैं ये कहता हूँ, ठीक है। मगर कोई लाया नहीं है ऐसे, कोई लाता नहीं है, बस यही कहते हैं कि हाँ जी फलाना का खराब हुआ है हमारे का, समय लगता है खराब होगा। अरे इस फलाने ने किया क्या है वो तो समझो। हो सकता है उन्होंने सर्जरी टाइम पे ना कराई हो, हो सकता है उन्होंने शुगर डायबिटीज कंट्रोल नहीं कराया हो, हो सकता है कि उनकी हड्डियां बहुत सॉफ्ट हुई हो, उनको बहुत सारी चीज़ों की जरूरत थी जो उन्होंने करी नहीं, हो सकता है उन्होंने एक्सरसाइज पे बिल्कुल फोकस नहीं किया, हो सकता है उनके सर्जन ने उन्हें कुछ समझाया ही नहीं।
साइज़ की नहीं।
तो ये सारी चीज़ें फेलियर के कारण हो सकते हैं। आप फेलियर के रीजंस को अगर सामने लेके आए, लोगों को मुझे लगता है कि सबसे पॉजिटिव चीज़ जो सोचनी चाहिए, जैसे हम एग्ज़ाम देने जाते हैं या छोटा बच्चा एग्ज़ाम देने जाता है तो आप कहते हो उसको, भाई टॉपर से मिलो। आप कभी कहते हो फेलियर से मिलो? क्यों नहीं कहते हो? क्योंकि फेलियर के पास हज़ार रीजन होंगे फेल होने के और टॉपर के पास हज़ार रीजन होंगे पास होने के। तो टॉपर से मिलना ज़रूरी है। तो फेलियर से मिलके आके मुझे भी सुनाते हैं कि फलाना का फेलियर हुआ यार, फलाना को लेके आओ। ठीक है, या पॉजिटिव लोगों से मिलो जिनकी सर्जरी सक्सेसफुल हुई है। तो अच्छा काम करने से पहले हमेशा अच्छे एग्जाम्पल्स की तरफ़ जाना चाहिए। नेगेटिव एग्जाम्पल्स के हज़ार रीजन होंगे। मैंने एक डॉक्टर मिस्टर वाजपेयी का उदाहरण दिया है ये समझाने के लिए कि उसमें गड़बड़ हुई है बहुत सारी, जिसको कि रोका जा सकता था। सो, हमेशा ये समझिए कि डॉक्टर आपका मेन सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन है जो आपको गाइड करे कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो सर्जरी से पहले क्या करना चाहिए और नहीं करना चाहिए में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है follow your doctor and physiotherapist advice ठीक है?
doctor physiotherapist
कभी नजरअंदाज मत करो मत करो उनको। और पचासों लोग आपको ज्ञान देने बाहर से आएँगे उनको मत सुनो क्योंकि उन्होंने कुछ किया नहीं होता कभी भी।
ये सब बहुत सारे लोग मिलने आते हैं रिलेटिव्स मेरा तो एक महीने में ठीक हो गया मेरा तो दस दिन में ठीक हो गया। So person to person vary कर
person to person vary करता है। हाथ की पाँचों उंगलियाँ भगवान ने नहीं सेम दी हमें। सबका अलग अलग फ़ंक्शन है सबका अलग अलग काम है।
और बहुत पेशेंट पूछते हैं कि मेरे मेरे डॉक्टर ने तो मना किया क्रॉस लेग क्यों बैठ रहे हो आप? मना किया है क्रॉस लेग बैठने को।
ये तो ये प्रॉब्लम है कि जिस डॉक्टर ने किया है आप एक का काम दूसरे एक कारपेंटर का काम दूसरे कारपेंटर से नहीं कंपेयर कर सकते हो। दो अलग अलग लोग हैं दोनों ने अलग किया है किसी का दरवाज़ा आधा खुलता है वो आधे से खुश अगर है तो दूसरे को फोर्स नहीं कर सकता कि आपका पूरा मत खोलो। ठीक है कारपेंटर का काम है दरवाज़ा पूरा खुलना बनाने का। ठीक है और उसमें मुझे लगता है रोल डॉक्टर का ज़्यादा है रेदर देन दूसरे किसी पेशेंट की बात सुनना। मुझे लगता है कि आप अपने डॉक्टर के किए गए अच्छे केसेस से मिले, दूसरे डॉक्टर के केसेस में मुझे लगता है कि उन्हें ये बोले कि आप अपने वाली चीज़ें अपने पास रखें, अपने डॉक्टर से पूछिए। मुझे बहुत सारे पेशेंट आके पूछते हैं जी आपके पेशेंट के घुटना इतना मुड़ रहा है, हमारा क्यों नहीं मुड़ रहा है? मतलब बहुत सारे ऐसे मेरे पेशेंट्स जाके बोल देते हैं तो उनके दूसरों के पेशेंट आ जाते हैं।
कंपेयर
मैं तो ये कंपैरिजन जो है ना इम्पॉसिबल है। आप मुझे मेरे पेशेंट के बारे में पूछ सकते हो क्योंकि सर्जरी के समय बहुत सारी चीज़ें हम करते हैं जिससे कि घुटना ज़्यादा मुड़े। ठीक है तो उसके साथ बहुत इंपॉर्टेंट है कि फिजियोथेरेपी जैसे हमारी फिजियोथेरेपी का जो गोल होता है वो कम्प्लीटली डिफरेंट है दूसरे लोगों से तो हम कंपेयर नहीं कर सकते। मुझे लगता है कंपैरिजन को छोड़ दीजिए। कंपैरिजन तभी करिए जब आपका एक डॉक्टर ही दोनों दो पेशेंट की सर्जरी कर रहे हो तब कंपेयर करने का मतलब बनता है। बट अगेन वो भी नहीं बनता क्योंकि हर एक बंदा अलग अलग स्टेज पे सर्जरी कराता है। कुछ ने बहुत एडवांस स्टेज में कराया जहाँ पे भी बोन फ्रैक्चर्स हो चुके हैं और एक ने जल्दी कराया है तो डिफरेंसेस डेफिनेटली हो सकते हैं उसमें।
तो सर अभी आइडियल एज क्या है Knee Replacement कराने का? अगर और बोन अगर ऑस्टियोआर्थराइटिस में है तो एक आइडियल एज क्या है?
देखो, ऐसा कोई आइडियल एज नहीं है। मुझे लगता है कि टायर जहाँ घिस गया है गाड़ी का वहाँ आपको बदलवाना है, जहाँ दिक्कत दे रहा है वहाँ बदलवाना है। बट ट्रूली सेइंग मैं खींचने की कोशिश करता हूँ पचपन से साठ के ऊपर, क्योंकि अगर उस एज पे हमने सर्जरी करी है तो एक इम्प्लांट तीस से पैंतीस साल रहता है, चलता है, तो मैं अगर पचपन साठ की उम्र में करता हूँ eighty five, ninety, ninety five तक तो ऐसे ही पहुँच जाएँगे। तो मुझे लगता है कि पूरी लाइफ कंप्लीट हो जाएगी जिसमें कि Knee Replacement एक ही बार करने की जरूरत होगी। बट येस, एनी एज जिसमें आपको बहुत दिक्कत हो रही है, कर सकते हैं हम सर्जरी।
तो सर लास्ट में क्वेश्चन पूछूँगा सर, कोई कॉम्प्लिकेशन है आफ्टर टीकेआर या?
हाँ देखो, कॉम्प्लिकेशंस है, यही बहुत ज़्यादा ज़रूरी है समझना कि कॉम्प्लिकेशन दो मेजर होती है, एक इन्फेक्शन और एक डीप वेन थ्रोम्बोसिस। मुझे लगता है कि जब मैं कोविड से पहले पेशेंट्स को बोलता था कि आपको अगले दिन या उसके अगले दिन घर जाना है, तब लोग इस चीज़ को समझ नहीं पाते थे, ठीक है, कि क्यों डॉक्टर उन्हें कम रखना चाहते हैं हॉस्पिटल में। हॉस्पिटल स्टे लोग आते थे इंश्योरेंस में, जी हमारा पैकेज दस दिन का है, पंद्रह दिन का है, आप घूमने थोड़ा ना आए हो हॉस्पिटल में यार। हॉस्पिटल ऐसी जगह है जिसमें आदमी को कम से कम दिन रहने की जरूरत होती है। लोगों को लगता है कि नर्स हमें खाना दे रही है, नर्स हमें पानी दे रही है, बहुत अच्छा है। अरे वही नर्स या वही जो जीडीएस स्टाफ है वो आके हो सकता है किसी और पेशेंट का इन्फेक्शन आपको दे जाए, cross infection. Limitation of hospital stay to even two day one day करने से पेशेंट की जो चांसेस ऑफ इन्फेक्शन कम हो गए। ये बात लोगों को कोविड के बाद बढ़िया से समझ में आ गई है। कोविड से पहले मुझे ये चीज़ समझाने में मुझे लगता है कि बहुत दिन लगते थे, मैं मोटिवेट करते करते आधे पेशेंट मानते थे, आधे नहीं मानते थे। और हमारा track record last five years का is 95% of the patients are getting discharge on second day, which has drastically reduced the chance of infection to zero. ठीक है, तो इन्फेक्शन के चांसेस होते हैं उनको कम कर सकते हैं, क्रॉस इन्फेक्शन ना। During and before and after surgery UTIs, cough therapy, cough हो, किसी तरह का इन्फेक्शन हो तो आपको डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है ताकि उन चांसेस को और कम कर सके। उन ड्यूरेशन में एंटीबायोटिक प्रॉपर लेके हम इन्फेक्शन को कट डाउन करें। इन्फेक्शन के चांसेस कम किया जा सकते हैं, कॉम्प्लिकेशन वही एक मेन है। Number two complication is deep vein thrombosis, पैरों में क्लॉट बन जाना। इस क्लॉटिंग को भी अगेन हम बहुत जल्दी, जैसे सेम डे पे खड़े करना क्यों जरूरी है कि ब्लड सर्कुलेशन कंटिन्यू चले, ठीक है, क्लॉट्स ना बने, नेक्स्ट डे चलाना और उसके अगले दिन घर जाना। मैं मोटिवेट करता हूँ तीन से चार दिन में आप अपनी चाय बना के पीजिए, चौथे पांचवें पन-, दसवें पंद्रहवें दिन तक अपना घर का नॉर्मल काम करना शुरू करिए। इससे खून ठहरा नहीं रहेगा, आप वॉक करोगे तो ब्लड सर्कुलेशन बेटर रहेगा और क्लॉटिंग के चांसेस कम हो जाएँगे। तो डीवीटी के भी चांस हॉस्पिटल रेट स्टे कम करने से कम हो गए। तो ये दो चीजें बहुत मेजर कॉम्प्लिकेशन हुआ करती थी आज से दस साल पंद्रह साल तक, अब इनको कम कर दिया है। डीवीटी को और कम करने के लिए हम स्टॉकिंग्स देते हैं। पेशेंट बहुत से कहते हैं मुझे स्टॉकिंग्स पहनने से मना करते हैं, तो लगता है कि हेलमेट सबसे अच्छा और सबसे बढ़िया और सबसे रेगुलर पहनना ज़रूरी है, ठीक है। तो डीवीटी स्टॉकिंग्स पहनना ज़रूरी है। उसके अलावा ब्लड थिनर्स हम लोग करीब करीब
तो सर डीवीटी स्टॉकिंग कितने टाइम के लिए पहनना चाहिए?
डीवीटी स्टॉकिंग्स मुझे लगता है कि करीब करीब six weeks from the date of surgery and first six months for any long travel more than two hours के लिए हमें उसे पहनने की ज़रूरत है, जिससे क्लॉट ना बने। जब तक आप नॉर्मल एक्टिविटी में नहीं आए। बट बहुत सारे पेशेंट पंद्रह दिन, बीस दिन पर नॉर्मल एक्टिविटी पे आ जाते हैं तो वो लोग अपना डीवीटी स्टॉकिंग्स कम कर सकते हैं। और जो लोग अभी भी नहीं आते, वो लोग कंटिन्यू करें छह हफ़्ते कम से कम। दूसरा
सर जितना जितना बॉडी एक्टिविटी ज़्यादा होंगी उतना डीवीटी
हाँ उतना डीवीटी स्टॉकिंग्स की ज़रूरत कम हो जाती है।
कम कम होती है।
और उसके साथ ब्लड थिनर हम लोग 28 दिन के लिए हर पेशेंट को Knee Replacement के बाद देते हैं, ताकि अगर वो पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट भी अगर क्लॉटिंग का चांस है, वो भी ना रहे। तो ब्लड थिनर मैं अपने पेशेंट में मुझे लगता है कि मैंने आज तक कोई पेशेंट ऐसा ऑपरेट नहीं किया जिसमें ब्लड थिनर मैंने पोस्ट ऑप इमीडिएटली रात से अगले 28 दिन तक ना दिया हो।
और सर पेशेंट अगर हाइपरटेंशन में है सो टेक केयर करा सकते हैं patient?
हाँ हाँ किसी भी मेडिकल इशू के साथ पेशेंट, जैसे आप ये सोचिए कि पचपन साठ साल के उम्र के पेशेंट का diabetes, blood pressure, thyroid, heart की disease, kidney disease, liver disease, ये सारी चीजें होती ही हैं। उनके साथ आपको कैसे सर्जरी को करना है उसको आप मॉडिफाई करते हो हर बार, और उसी से मुझे लगता है कि सारे कहानी बदलती है। और ऐसा कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं कि इस बीमारी में नहीं कर सकते। हाँ, शुगर आपका कंट्रोल नहीं है, डायबिटीज आपका कंट्रोल नहीं है, ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं है, आप उसको कंट्रोल कर लो, थायराइड कंट्रोल कर लो, कितना टाइम लगेगा? चार हफ्ते छह हफ्ते कंट्रोल हो जाएगा। कंट्रोल करके उसके बाद कर लो। कंट्रोल करने के बाद आप जब चलना शुरू करोगे तो आप देखोगे आपका ब्लड प्रेशर भी कम हो रहा है, आपका थायराइड की मेडिसिन की रिक्वायरमेंट कम हो रही है, आपकी डायबिटीज की मेडिसिन की रिक्वायरमेंट कम हो रही है। तो चलने से ये सारी चीजें बेटर ही होने वाली।
Yes sir one more question patient पूछता है आफ्टर Knee Replacement कि मैं फ़्लाइट पे कब जा सकता हूँ ट्रेन में कब जा सकता हूँ ट्रैवल कब कर सकते हैं बेसिकली
देखो फ्लाइट ट्रेवल, हाँ ट्रैवलिंग का जो है ट्रेन ट्रैवल मुझे लगता है कि जो लेट के ट्रेन ट्रैवल है वो मुझे लगता है तीस दूसरे तीसरे हफ्ते से पेशेंट कर सकते हैं। फ्लाइट ट्रैवल के लिए मुझे लगता है कि क्योंकि फ्लाइट हाई एल्टीट्यूड में जाता है तो वहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर चेंजेस होते हैं तो क्लॉटिंग के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो मुझे सेफ ट्रैवल के लिए four weeks from the date of surgery घंटे भर की फ्लाइट ले सकते हैं, बट बशर्ते वो ब्लड थिनर को कंटिन्यू करे, जैसे हम अट्ठाईस दिन के लिए देते हैं तो उसको और चार पाँच दिन के लिए एक्स्ट्रा ले ले। स्टॉकिंग्स को रेगुलर पहने एंड लॉन्गर ट्रेवल्स, जैसे कि मुझे इंटरनेशनल ट्रैवल करने के लिए जाना है, उसे लगता है कि छः हफ्ते से तीन महीने के अंदर वो लोग करना शुरू कर सकते हैं, six weeks to three months, but stockings to continue and blood thinners to continue during that travel period, ताकि हमारे ब्लड क्लॉट ना बने और उनसे कोई रिलेटेड प्रॉब्लम ना हो। और एक और चीज मिस हो गई जो होती है, कार ट्रेवल कब कर सकते हैं। कार ट्रेवल में पैरों को लटका के ट्रेवल करने में मुझे लगता है again longer travel four to six weeks के बाद।
सो मेरे मेरे एक पेशेंट था सर एक्चुअली उसका 45 डेज हो गए हैं रिहैब हो गया ऑलमोस्ट सो उनका क्वेश्चन रहता है मैं कार ड्राइव कब कर सकती हूँ?
कार ड्राइविंग तो इनफैक्ट मुझे लगता है कि तीसरे चौथे हफ्ते से शुरू कर सकते हैं, बट उसके लिए मेरी जो एडवाइस है कार ड्राइव के लिए कि आप सबसे पहले जैसे ही आप ड्राइविंग स्टार्ट करें छोटे एरियाज में, खाली एरियाज में चला के देखें, क्योंकि हैंड आई कोऑर्डिनेशन आना, रिफ्लेक्सेस आना, इसमें आपको टाइम लग सकता है। इसमें चौथा हफ़्ता, तीसरा चौथा हफ़्ता लग जाता है। छोटे ट्रैवल आप स्टार्ट करें, जैसे कि कॉलोनी के अंदर खाली टाइम पे चलाएँ, फिर धीरे धीरे देखें आपका कंट्रोल बेटर है then you go outside
क्योंकि हमारे पेशेंट में आप बुलाते हो पेशेंट को फिफ्टीन डेज़ में आप स्टिच रिमूव होते हैं, उसके बाद आप फोर वीक्स के बाद बुलाते हो। कभी कभी पेशेंट में कॉम्प्लिकेशन है तो आप जल्दी बुला लेते हो, बट पेशेंट को फॉलोअप क्या ड्यूरेशन में लेना चाहिए?
क्या ड्यूरेशन तो सबसे इम्पोर्टेंट है फॉलोअप जैसे मैंने एक प्रोटोकॉल बना रखा है कि दूसरे दिन पे छुट्टी।
हाँ।
टू वीक्स पे स्टिच रिमूवल के आना ये two weeks either it can be three weeks और it can be ten days depending on की वुंड में क्या स्टेटस चल रहा है, अगर ब्लीडिंग हो रही है, कुछ हो रही है तो पहले भी देख लेते हैं। बट दो से तीन हफ़्ते के बीच में हम लोग स्टिच रिमूवल करते हैं। उसके बाद मैं करीब करीब चार हफ़्ते पे मतलब कि six weeks from the date of surgery बुलाता हूँ, जिसमें कि हम देखते हैं कि उनका पेशेंट का हीमोग्लोबिन लेवल ऊपर आना शुरू हुआ कि नहीं सीआरपी लेवल ईएसआर लेवल कम होने शुरू हुए हैं कि नहीं, और vitamin D and B twelve के लेवल्स कैसे हैं, ठीक है? उस ड्यूरेशन में पेशेंट ऑलमोस्ट सारी एक्टिविटी करने लायक हो जाता है सिक्स वीक्स पर। फिर तीसरे महीने पे हमें देखना ज़रूरी होता है क्योंकि तीसरे महीने में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमारा बोन इंटीग्रेशन एक्सरे में इम्प्लांट जो है बोन के साथ चिपक गया है कि नहीं, वो सबसे पहला जो गुड रिज़ल्ट का कहानी एक्सरे पे दिखती है वो तीसरे महीने पे दिखती है। Now every year पहले दो से तीन साल के लिए एवरी ईयर हमें एक्सरे को देखने की ज़रूरत है कि इंटीग्रेशन कैसा बढ़ता हुआ जा रहा है, गुड हो रहा है कि नहीं। ठीक है, अब दूसरे या तीसरे साल के बाद आप एक बार बोन डेंसिटी ज़रूर करा के मिले कि हड्डियाँ नरम तो नहीं हो गई है। अगर पेशेंट वॉक नहीं कर रहा तो वो वॉकिंग का स्टिमुलेशन उस बोन डेंसिटी को देख के हम लोग बढ़ा देते हैं। अब हर चौथे पाँचवें साल आप एक बार डॉक्टर को दिखाना ज़रूरी है, क्योंकि जैसे गाड़ी खरीदते हैं, गाड़ी की सर्विसिंग होती है, मुझे लगता है कि एक बार डॉक्टर को दिखा के ये जानना ज़रूरी है कि सब कुछ ठीक है। तो मुझे लगता है कि definitely yes these are follow protocols which I follow.
तो सर हम बोन हेल्थ के लिए कुछ करते हैं like initially and after one year कुछ करते हैं बोन हेल्थ?
हाँ, हम लोग बोन हेल्थ देखने के लिए साल भर पे बोन डेंसिटी एक बार रिपीट कराते हैं पेशेंट पे कि हड्डियाँ मज़बूत है या नरम है। जैसे बोन हेल्थ सबसे अच्छा पता चलता है जब हम Knee Replacement करते हैं और बोन के एरियाज को साफ करते हैं तो पता चल जाता है कि बोन कितनी स्ट्रांग है। उसी पे डिसीजन बना लेते हैं कि हाँ इनको एक साल ऑस्टियोपोरोसिस का ट्रीटमेंट देना है या दो या तीन साल के लिए देना है। साल भर पे हम बोन डेंसिटी चेक कर लेते हैं, जिसमें देखते हैं कि हाँ और कितना जाना है, एक रफ आइडिया हमें हो जाता है। फिर हर दो से तीन साल बाद Knee Replacement में आपको तीन साल बाद कम से कम अपना बोन डेंसिटी एक बार चेक करा के डॉक्टर को मिलना है कि बोन स्ट्रांग है कि नहीं, क्योंकि अब हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हड्डियाँ अगर स्ट्रांग नहीं है तो इम्प्लांट निकल सकते हैं या लूजनिंग हो सकती है, तो इम्प्लांट की लॉन्गेटिविटी के लिए हमें बोन को स्ट्रांग रखना जरूरी है।
और फ्रैक्चर हो सकता है आफ्टर टीकेआर?
देखो टीकेआर के बाद मुझे बहुत सवाल बहुत कॉमनली लोग पूछते हैं कि हमारे हड्डियाँ टूट तो नहीं जाएगी या हमारा इम्प्लांट टूट तो नहीं जाएगा। मुझे लगता है कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। Knee Replacement के बाद अगर आपका फ्रैक्चर होता है तो फ्रैक्चर होने के उतने ही चांसेस है जितना एक नॉर्मल आदमी का होने वाला है। इम्प्लांट अगर आपका स्ट्रांग है, अगर आपका इम्प्लांट के अराउंड बोन स्ट्रांग है, जो कि चलने से एक्टिविटी करने से बेटर रहेगी विटामिन डी रेगुलर इंटेक करने से रहेगी ऑस्टियोपोरोसिस है उसको ट्रीट करने से रहेगी। सो, ये अगर आपका रहेगा तो इससे आपकी बोन स्ट्रांग रहेंगी और फ्रैक्चर के chances as a normal person जितने होते हैं उतने ही ज़्यादा होंगे उससे ज़्यादा कुछ नहीं होने वाला। I think बहुत सारे सवालों के जवाब हम लोगों ने इस वीडियो में दिए हैं। अगर आपको और भी कोई सवाल है मुझे लगता है कि बहुत सारे सवाल हम मिस कर गए होंगे। आपके और भी कोई सवाल है तो इस वीडियो के नीचे आप उसके पूछ सकते हैं मैं उनका जवाब दूँगा। अगर आपको लगता है ऐसा आ, कोई पेशेंट है जो कि इस वीडियो को देखना चाहता है तो आप उसे ज़रूर शेयर करें। और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करिएगा। और कोई सवाल ऐसा लगता है जो हमने मिस किया है और हमें गाइड करना चाहते हैं या हमसे अपॉइंटमेंट है, हमसे कोई एडवाइस लेना चाहते हैं, तो नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, अपनी रिपोर्ट्स अपलोड कर सकते हैं, ऑनेस्ट ओपिनियन हमसे ले सकते हैं। लास्टली दोस्तों, Knee Replacement से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो उसके लिए घबराए ना या सर्जरी से घबराए ना। किसी भी सेंटर पे ये सर्जरी को कराने से सक्सेस रेट आज के दिन पे बहुत अच्छे हैं, तो घबराने की जरूरत नहीं है। बहुत ही सक्सेसफुल सर्जरी है, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आना और रिजल्ट के बाद सारी एक्टिविटीज करना ही हमारा गोल है। Thanks for watching this video.